दोगोचो ध्यान दू जैसे कि for example हम लोग एक question करें माल लीजिए हमें ये question करना है है ना x square plus 2 और x square minus 1 और tx ठीक है ये question हमें करना है तो दोगोचो जैसे क्या होता है हमारा दिमाग अकसर सीधे सीधे partial fraction पर जाता है दोगोचो ध्यान दो जैसे कई बार क्या होता है partial fraction करना एक long method बन जाता है है ना तो हमें कोशिश करनी चाहिए ये question को short method से निकालें दोगोचो जैसे अगर हम इस term पर ध्यान दें तो हलांकी इसके partial fraction किये जा सकते है अगर हम इसके partial fraction करना चाहें तो कर सकते हैं है ना देखो ये है quadratic ये भी quadratic है ना इसको ऐसे मानना पड़ेगा ये हो जाएगा ax plus b upon x square plus 2 और देखो ये हो जाएगा cx plus d upon x square minus 1 है ना ये quadratic है इसके साथ में linear इसके साथ में linear हम ऐसा कर सकते हैं लेकिन देखो अब अगर हमने इसमें सीधे सीधे partial fraction करने की कोशिश की तो a b c d निकालना पड़ेगा कोशन tough हो जाएगा कर सकते हैं लेकिन tough हो जाएगा लेकिन देखो यहाँ पर ज़्यादा आसान तरीका ये है अगर हम x square को t माल लें तो देखो उसका differentiation x उपर है तो इससे क्या होगा कि हम question को थोड़ा असानी से कर पाएंगे देखो इसका करें differentiation 2x बरावर dt by dx देखो यह x dx की value हो गई dt by 2 देखो यह हो गया integral बन अपॉन देखो x square को t माना तो t plus 2 और t minus 1 और देखो x dx हो गया dt by 2 देखो अब देखो यहाँ पर अगर हम इसको देखें तो इसको हम आसानी से कर सकते हैं ठीक है देखो यह 1 by 2 integration बन अपॉन t plus 2 और t minus 1 और dt ठीक है ऐसा है अब देखो इसके partial fraction करना काफी easy है है ना देखो जैसे यह है ना बन अपॉन t plus 2 और t minus 1 देखो इसको ऐसा समझो कि actually यह दोनों के दोनों अब linear term हो गए और इसको हम partial fraction कर सकते हैं अपने shortcut तरीके से अगर सारे factor linear हैं तो partial fraction shortcut तरीके से कर सकते हैं क्या करते हैं देखो यहाँ पर ले लो t plus 2 और यहाँ पर ले लो t minus 1 ठीक है अब दोगों जैसे यहाँ पर अगर इसको 0 करें तो t equal to minus 2 आएगा जैसे दोगों यह t plus 2 बराबर 0 है तो t equal to minus 2 आएगा यह t equal to minus 2 इसमें रख दो इसको चौन कर तो क्या होगा 1 upon minus 2 minus 1 तो minus 1 by 3 ठीक है तो दोगों यह minus 1 by 3 हो जाएगा इसके वाद दोगों क्या होगा यहाँ पर जैसे इसको 0 करें तो t minus 1 बराबर 0 दोगों t equal to 1 हो गया अब t equal to 1 इसको चौन कर रखेंगे तो 1 upon 3 हो जाएगा दोगों यह ऐसे है ना t equal to 1 रखेंगे इसको चौन कर तो दोगों क्या होगा यह इसके partial fraction हो गया अब दोगों यहाँ पर 1 by 2 बाहर है और इसकी जगे यह time रखो integral minus 1 by 3 और t plus 2 dt और दोगों यह हो गया plus का integral 1 by 3 t minus 1 और dt ऐसा दोगों हमने यहाँ पर किया ठीक 1 by 2 बाहर है इसके दोगों partial fraction एक time यह आया एक यह आया इसको इसको लिखा अब दोगों क्या हुआ यहाँ पर 1 by 2 बाहर है दोगों यहाँ से minus 1 by 3 बाहर आएगा और 1 upon t plus 2 का integration हो जाएगा log of t plus 2 ठीक है और यहाँ पर भी दोगों 1 by 3 बाहर है ठीक है और इसका integration हो जाएगा log of mod t minus 1 और t की value बापस transfer कर देंगे x square और plus c लगा देंगे तो यह हमें question का answer मिल जाएगा तो मनलब सीधे-सीधे question को देखते ही partial fraction पर नहीं चले जाना चाहिए कोशिश करने चाहिए दोगों जैसे यहाँ पर हमने देखा कि why differentiation उपर है तो हमने x square को team आनके question को easy कर दिया otherwise question तो निकलता लेकिन question थोड़ा tough हो जाता तो यह बाते थोड़ा धान देनी चाहिए लिखो जड़ा बच्चो धान से बहले इसको